नमस्ते दोस्तों, द्वितीय विश्व युद्ध में जिस आदमी ने अपनी पलटन के साथ जर्मनों की बड़ी आर्मी में घुसकर उसकी तबाही शुरू की, जिसने सबसे पहले जर्मनी के बनाए कंसंट्रेशन कैंप में मौत से जूझ रहे ज्यूज को सबसे पहले देखा और आज़ाद कराया, और यूरोप में जब युद्ध खत्म हो गया तो एल्प्स के पहाड़ पर मौजूद Hitler के आलीशान महल को जिसने जाकर कब्जे में लिया और Hitler की अय्याशी का आलम देखकर जिसकी आंखें फटी की फटी रह गईं, ये सारी बड़ी घटनाएं जिस एक आदमी ने अपनी आंखों से देखी, उस पर सीरीज बने तो क्या कमाल बनेगी। वही सीरीज है band of brothers और इन सारी घटनाओं के गवाह थे Major Richard Winters. कुछ दिनों पहले मैंने बताया था कि लॉजिक और ख़ास रसों से भरपूर सिनेमा देखना होता है, तो मैं दुनिया भर का सिनेमा देखता हूँ। एक तरफ टाइगर थ्री देखी और उसी समय band of brothers देख रहा था। IMDb पर इस शो की रेटिंग 9.4 है। इसके ऊपर सिर्फ ब्रेकिंग बैड है और वो फिक्शन है। band of brothers द्वितीय विश्व युद्ध की असल घटनाओं पर बेस्ड बहुत ऊंचा शो है जो HBO ने बनाया है और Jio cinema पर मौजूद है। जो लोग ये कहने वाले हैं कि आईडी पासवर्ड दे दो, उनसे मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि अपना कटोरा लेकर अभी निकल जाओ। मैंने खुद दोस्त से मांग रखा है। तो खैर, band of brothers की कहानी ये है कि जब Steven Spielberg उन्नीस सौ अट्ठानबे में सेविंग प्राइवेट रायन बना रहे थे तो Tom hanks के साथ उनकी बढ़िया ट्यूनिंग बन गई। स्पीलबर्ग द्वितीय विश्व युद्ध के बैकग्राउंड पर शिंडलर्स लिस्ट पहले भी बना चुके थे, तो ये दोनों फिल्में आज भी मास्टरपीस गिनी जाती हैं और कई ऑस्कर भी जीते हैं। इन दोनों दिग्गजों को सेविंग प्राइवेट रायन बनाते वक्त आइडिया आया कि स्टीफन एम्ब्रोस की लिखी किताब band of brothers पर एक सीरीज़ बनाई जाए। तब ये महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट 2001 में बनकर पूरा हुआ और क्या भयानक चीज़ निकल कर आई। ये उन जाबाज फौजियों की कहानी है जिन्होंने Hitler को पहली बार घर में घुसकर हार का मज़ा चखाया और कह सकते हैं कि खुद को गोली मारने पर मजबूर किया। band of brothers मुख्य रूप से Major Richard Winters के पॉइंट ऑफ व्यू से युद्ध के अंतिम एक साल का हाल दिखाती है। मेजर विंटर्स ने युद्ध भूमि में कितने भीषण अनुभव हासिल किए थे, ये एपिसोड दर एपिसोड खुलता जाता है। टोटल 10 एपिसोड हैं, तो ये सब देख के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। पहला एपिसोड आपको थोड़ा सा बोरिंग लग सकता है, लेकिन उसको छोड़ना बिल्कुल नहीं है। उसमें सारे फौजियों की ट्रेनिंग दिखाई गई है, कितनी सख्त होती है, सबकी आपस में वहीं से बॉन्डिंग शुरू होती है। इसी में पता चलता है कि इन फौजियों की कंपनी का नाम easy company है। ये 101 एयरबॉर्न डिवीज़न की 506 पैराशूट इन्फेंट्री डिवीज़न की बटालियन नंबर 2 है। इतनी टेक्निकलिटी समझ में नहीं आई है तो छोड़ दो, जाने दो, इनका काम समझ लो। इन फौजियों का काम था कि इन्हें प्लेन में ले जाकर जर्मन आर्मी से भरी हुई ज़मीन में, यानी जर्मनों की टेरिटरी के बीच में पैराशूट से उतारा जाएगा, कुदाया जाएगा। फिर वहां जाकर ये लोग एक एक करके जर्मन फौज को हराते हुए फ्रांस के रास्ते जर्मनी में दाखिल होंगे।
सोच के देखो कितना अजीब मिशन है। दुश्मनों की सेना के बीच में जहां हर तरफ से गोलियां और तोपें चल रही हैं, वहां बीच में गिरा दिया जाएगा, वहां खुद को बचाना है और दुश्मन को मारते हुए आगे बढ़ना है। और इस सारी प्रोसेस को band of brothers बहुत अच्छे तरीके से दिखाती है। युद्ध स्थल का जो खौफ, जो एंग्जाइटी महसूस होनी चाहिए, वो आपको स्क्रीन के सामने बैठकर महसूस होती है। मैं तो एंग्जाइटी से जब ओवरफ्लो हो जाता था तो थोड़ी देर के लिए बंद कर देता था, लेकिन दिमाग में ये भी था कि मैं सिर्फ देख रहा था, ये लोगों ने असल में झेला है, और वो भी 434 दिन तक। दूसरे एपिसोड में डी डे का वर्णन है। द्वितीय विश्व युद्ध के इतिहास में 6 जून 1944 को डी डे कहा जाता है। इस रात easy company के पैराशूट वाले फौजी फ्रांस के नॉर्मंडी इलाके में कूदे थे और वहां से जर्मनों के कब्जे वाली टेरिटरी को छुड़ाना शुरू कर दिया था। इस दिन से तय हो गया था कि अब Hitler और नाजियों की हार पक्की है। इस ऑपरेशन में easy company को भारी नुकसान होते हैं, कई जवान मरते हैं। इसी सीरीज को देखते हुए पता चला कि इंजर्ड और वुंडेड में क्या फ़र्क होता है। एक फौजी जब घायल होता है तो उसको इंजर्ड नहीं कहते, वुंडेड कहा जाता है। मोटरसाइकिल से गिरने पर और ऐसे उठापटक में चोट लग जाती है तो उसको इंजर्ड कहा जाता है। तो भाई साहब, गोलीबारी और हर तरफ चीख पुकार, हर जवान एक दूसरे जवान की जान बचाने के लिए अपनी जान दांव पर लगाता हुआ, अपनी आंखों के सामने मरता हुआ देखता। ये सब इतना हृदय विदारक दृश्य होता है जो हम स्क्रीन पर देखकर तो शायद भूल जाएं, लेकिन जिनके साथ घटा वो सब ज़िंदगी भर नहीं भूले। वो हर एपिसोड में इसकी कहानी सुनाते हैं, इसके रियल जो फौजी थे वो लोग। एक एपिसोड का नाम ही है रिप्लेसमेंट्स। इसमें जो जवान मारे जा चुके हैं उनकी जगह दूसरे जवान आते हैं। पहले से जो बचे हुए जवान हैं वो उनको लेकर बहुत उत्साह नहीं दिखाते, वो इनको इग्नोर करते हैं, बेइज्जत करते हैं। वो देखकर कोई भी समझदार आदमी समझ लेगा कि ये क्या नाटक है। असल में वो उन नए लोगों से इमोशनली अटैच नहीं होना चाहते हैं, क्योंकि कौन कितनी देर में मर जाएगा किसी को नहीं पता। लेकिन न होते होते भी सबसे अटैच्ड हो जाते हैं। कुछ सिपाहियों में डर घुस जाता है, उनकी मनस्थिति को बारीकी से इस शो में दिखाया गया है। एक कैप्टन जो कि थोड़ा कायर टाइप का होता है, उसकी भी कहानी है। हर एपिसोड में आपको भयानक एंग्जाइटी महसूस होगी, जैसे आप उस युद्ध के मैदान में मौजूद हो। भीषण ठंड में बर्फ पड़ रही है, उसमें जवान छिपने के लिए जंगल में गड्ढे खोद रहे हैं, वहाँ आग जला नहीं सकते। एक बार आग सुलगा लेने का कितना भयंकर परिणाम हो सकता है वो भी पता चलता है। खुद को कैसे गर्म रखना है, खुद को कैसे अपनी टीम को जिंदा रखना है, ये सब टेंशन आपको अपनी टेंशन लगने लगती है। दो मिनट शांति से बैठे हैं और अगले ही सेकंड किधर से कोई गोला आ जाता है और अपने किसी साथी की जान चली जाती है, किसी का पैर गायब, किसी का सिर। घायलों का इलाज युद्ध के मोर्चे पर और ठिकाने पर ले जाकर कैसे होता है, ये सब भी बहुत बारीकी से दिखाया गया है। और ऐसा एक दिन या रात के लिए नहीं है, असल में पता ही नहीं कि ये सब कब तक चलेगा। इन्हीं एपिसोड्स में एक के बाद दूसरी टेरिटरी जीतते हुए easy company आगे बढ़ती है। उसका सिर्फ नाम easy company है, काम बहुत मुश्किल है। फिर एक एपिसोड में कंसंट्रेशन कैंप्स में फंसे ज्यूस दिखते हैं।
इतना जिंदा वर्णन है, उस सीन को देखकर कंपकपी हो जाती है। फिर ये लोग आगे बढ़ते हैं, बर्लिन में पहुंचते हैं। वहाँ Hitler के अड्डे पर, वो शहर जो पहाड़ों पर बसा है और टॉप नाजी लीडर्स के घर सब वहीं पर हैं, वो सब घर छोड़कर भाग चुके हैं। चंद महीनों पहले ये लोग दुनिया पर राज करने का सपना देखते थे और आज अपने घर छोड़कर भागना पड़ा। मुंह छिपाने को जगह नहीं मिल रही। Hitler पहले ही मर चुका है, लेकिन उसका महल अभी खड़ा है। वहाँ चांदी के बर्तन और तमाम ऊंचे लेवल की चीज़ें मिलती हैं। ये भी पता चलता है कि जो सिपाही या अफसर वहाँ पहले पहुँचता है वो इस माल को अपने हवाले कर लेता है, फिर डाक के ज़रिए घर भेज देता है। उसमें बेईमानी नहीं होती। सीरीज़ में हमारे प्यारे टॉम हार्डी का भी एक छोटा सा रोल है। पता नहीं था कि ये लड़का आगे चलकर कितने कमाल के किरदार करेगा। ये सारी चीज़ें band of brothers में बहुत अच्छे से दिखाई गई हैं। इसको आप सिनेमाई जादूगरी कह सकते हैं। अब सवाल ये है कि इस सीरीज़ में क्या नहीं है, तो मसाला बिल्कुल नहीं है, सेक्स सीन नहीं है। हाँ, नौवें एपिसोड में टॉम हार्डी का कुछ सेकंड का ऐसा सीन है, तो तैयार रहना उसके लिए। इस सीरीज़ में लव स्टोरी नहीं है, अननेसेसरी ड्रामा नहीं है। जिस चीज़ को फोकस में रखकर सीरीज़ बनाई गई है उसके अलावा इसमें कुछ नहीं है। इस सीरीज़ के हिट होने के बाद स्पीलबर्ग और Tom hanks ने एक और सीरीज़ द पैसिफिक बनाई, जिसमें HBO का बहुत ज़्यादा पैसा लगा था, 300 मिलियन डॉलर लगे थे इसमें। ये सीरीज़ भी शानदार बताई जाती है, 8.3 की IMDb rating है। मैंने अभी तक नहीं देखी है, कभी देखूंगा तो उसके बारे में बताऊंगा। आप पहले वो देखना जो ये मैंने बताई है band of brothers. और सीरीज़ कैसी लगी इसका तो मुझे पता नहीं, लेकिन मेरा वीडियो आपको कैसा लगा है ये नीचे प्लीज़ कमेंट करके बताना, क्योंकि मैं बहुत मेहनत से ये सब चीज़ें बना रहा हूँ। और अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर वगैरह कर देना, और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, Facebook पर, एक्स पर, इंस्टा पर, सब जगह फॉलो कर लो। अभी चलते हैं, लौट के मिलते हैं। नमस्ते।